नमस्कार दोस्तों, तो आज सभी का CLC परिवार में स्वागत है। मैं Vinod Kumar, CLC team physics, आप सभी का स्वागत करता हूं। देखो, तो हम GURUNEETi का नेक्स्ट क्लास लेके आए हैं, जो ग्रेविटेशन के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है हमारे, उसके बारे में बात करते हैं। देखो बेटा, पहला क्वेश्चन अपन को दिया गया है कि infinity number of bodies each of mass 2 kg are situated on x axis at a distance of 1 meter, 2 meter, 4 meter and 8 meter respectively from the origin। यानी क्या कहा गया बेटा सवाल के अंदर कि भाई हमारे पास में मान लो कि ये हमारे पास कोऑर्डिनेट एक्सिस था, ये हमारा ओरिजिन है, ये क्या है बेटा जी, ओरिजिन है। इससे 1 मीटर की डिस्टेंस पर, इससे 2 मीटर की डिस्टेंस पर, इससे 3 मीटर की डिस्टेंस पर, सॉरी तीन, तीन की बजाय 4 है बेटा, ये 4 मीटर की डिस्टेंस पर, ऐसे रेस्पेक्टिवली हमारे पास क्या है, मास रखे गए हैं। कितना मास रखा गया है, 2 केजी, 2 केजी, 2 केजी, प्रत्येक मास हमारा रखा गया है। कहां तक रखा गया बेटा जी, ये इंफिनिटी तक रखा गया है। अब देखो, प्रत्येक के कारण से पूछा गया अपन से कि इसके कारण से the resultant gravitational potential due to system at the origin, तो हमारे को पोटेंशियल चाहिए, विभव चाहिए, कहां पर, मूल बिंदु पर, सभी के कारण से। तो हम क्या करेंगे, इसके कारण से जो यहां विभव आएगा वो माइनस का जी एम, इसको मास एम मान लेता हूं, अपॉन are, are कितना हुआ 1, then G M, M तो अभी भी वही है बेटा, आर कितना हुआ 2, अगेन जी एम अपॉन 3, क्या इसी तरह 3 की बजाय 4, सॉरी 4 ही बार बार 3 आ रहा है, ये बेटा कितना हमारा 4 मीटर। अगेन इस तरीके से हम लोग आगे चलते जाएंगे हम लोग, ठीक। यहां से हमने क्या किया, ये वी आ गया एट द ओरिजिन, माइनस का जी एम मैंने कॉमन लिया बेटा जी यहां, तो 1 plus one by two plus one by four plus one by eight, इस तरीके से हमारा ये आगे की तरफ चलता जाएगा। कौन सा सीरीज हो गया बेटा, ये जीपी, ज्योमेट्रिकल प्रोग्रेस, गुणोत्तर श्रेणी हो गई। अब गुणोत्तर श्रेणी के लिए अनंत पदों का योग का सूत्र होता है हमारा, ये ऐसा कैसा लिखा, ए, ए कितना मतलब फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म एक है, upon 1 minus are, are क्या होगा, इस वाले को इस, इस वाले को इससे डिवाइड करेंगे, जो बचेगा वो आर होगा। तो ये कितना वैल्यू आ गया बेटा हमारा, माइनस का, ये 1 बाई टू बचेगा, 2 ऊपर चला जाएगा, माइनस का 2 जी इंटू एम, एम का वैल्यू कितना है 2 के जी, तो माइनस का फोर जी आंसर हमारा। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा बेटा इसका हमारा माइनस का फोर जी। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, आगे चलते हैं हम लोग सेकंड क्वेश्चन। ये बेटा उसी से जुड़ा हुआ सवाल है, लेकिन ये डायमेंशन से जुड़ गया हमारा, डायमेंशन का फॉर्मूला, डायमेंशन का जुड़ा हुआ सवाल है। इसने बोला कि velocity c, gravitational constant g और this term is depends on The length is depends on, जो लेंथ है हमारी इन सभी पे डिपेंड करती है बेटा। देखो ये रहा physical quantity dimension of length depends on in these part, these physical quantities. तो बेटा देखो कैसे सोल्व करेंगे इसको हम लोग। इसको सोल्व करने के लिए हमने बोला कि भाई लेंथ, पहले तो हमको बेटा जिन जिन टर्म्स लिखे गए उन सब की डायमेंशन पता होनी चाहिए। जी की डायमेंशन लिखेंगे हम लोग, जी की कहां से आएगी, newton into metre square per KG square, यही आएगा। न्यूटन का लिखूंगा KG into metre per second square into metre square per KG square. देखो केजी ने केजी को मार डाला तो यहां से डायमेंशन आएगी m inverse L raise to power three and T inverse T की पावर माइनस टू। देखो यही आएगा। ये किसका आ गया डायमेंशन बेटा हमारा, कैपिटल जी का। दूसरा आपको सी का चाहिए तो सी आप सब जानते हो, एल टी इनवर्स आएगा। तीसरा हमारे पास है E square upon four pi epsilon naught. देखो बेटा ध्यान से देखोगे ये जो फॉर्मूला बना है वो K F equal to K Q one Q two by R square से बनता है। मैं तो कहता हूं ये के बन गया हमारा, तो हम लिख देंगे इसको newton into metre square, newton into metre square हो गया। और न्यूटन को लिखेंगे M L T minus two. बेटा ये मीटर स्क्वायर तो कितनी पावर हो गई हमारी, थ्री पावर हो गई। <clears throat> ये हमने किसका वैल्यू निकाल लिया, E square upon four pi epsilon naught. बात आती है इसको लिखने की बेटा, तो यहां आएगा लेंथ की पावर वन इक्वल टू <clears throat> proportional लिख देता हूं जी, जी हमारा है एम इनवर्स एल की पावर थ्री टी की power minus two and the power x depend, x लिख दिया जनरलाइज फॉर्म जो अपन देखते हैं बेटा। फिर मैंने कहा कि भाई सी, सी के लिए लिख दिया L T inverse power Y, फिर लिखता हूं टी के बाद में E square four pi epsilon naught के लिए, तो एम एल की पावर थ्री टी की पावर माइनस दो, क्या हो गया बेटा ये जेड हो गया। करना क्या अब आपको कंपैरिजन करना है, तो यहां से एम की पावर जीरो है, इधर जो एम की पावर है वो माइनस एक्स हुई, यहां है नहीं, यहां हमारे पास में प्लस जेड हुआ। तो क्या ऐसा लिखा जा सकता है कि x इक्वल टू जेड हुआ हमारा, पहला कंडीशन मिला एक इक्वेशन। दूसरा इक्वेशन L की पावर एक है इधर, इधर कितना बेटा थ्री एक्स, इधर देखो L की पावर क्या है प्लस वाई, एंड L की पावर थ्री जेड, और Z की जगह क्या लिख रहा हूं x लिखा जा रहा है, तो थ्री एक्स हो गया बेटा जी ये। तो हमने लिखा six x plus y equal to one, ये इक्वेशन नंबर सेकंड, ये दूसरा इक्वेशन। थर्ड इक्वेशन के लिए सोल्व करते हैं बेटा हम लोग। थर्ड इक्वेशन देखो, थर्ड इक्वेशन की बात करेंगे तो किसकी तुलना करेंगे, t की पावर जीरो इक्वल टू, यहां t की पावर माइनस टू एक्स है, यहां t की पावर माइनस वाई है, यहां t की power minus two z, then it becomes x, so minus four x minus y equal to zero, equation number तीन। बेटा इक्वेशन तीन को और दो को ऐड कर देंगे तो y से y कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या, two x equal to one, then x equal to one by two. क्या z भी इसके बराबर ही आ गया हमारा। बात करते हैं y निकालने की, यहां से, यहां से y निकालेंगे तो y is equal to minus का फोर इंटू एक्स। देखो सही लिखा क्या अपन ने, x का वैल्यू वन बाई टू, ये फोर, ये टू कैंसिल हो गया तो कितना वैल्यू आया, माइनस का टू आ गया। तो ये जो अब आपके पास में बचा हुआ है जिसको आपने टर्म्स की फॉर्म में लिखा है, इसे फॉर्मूले की फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे, सबकी वैल्यूज लिखी जाएंगी। L proportional to G की पावर वन बाई टू, C की पावर, C हमारा कौन हुआ, वेलोसिटी, तो ये हो गया minus two and E square by four pi epsilon naught, इसकी पावर कितनी हुई वन बाई टू। इसको मैं एक बार रफ कर देता हूं बेटा। तो यहां से हम थोड़ा सा फॉर्मूला बना देते हैं, देखो क्या बनेगा, G E square by four pi epsilon naught का अंडर रूट हो गया अपॉन सी की पावर कितनी है बेटा, दो हो गई। तो यहां से हम लोग थोड़ा सा अरेंज कर लेंगे, इसके अकॉर्डिंग देखते हैं क्या फॉर्मूला बनेगा। देखो one upon C square G E square, ये पॉजिटिव थे तो ये हमारे पास फोर्थ आंसर बन गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे बेटा। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया गया, थ्योरेटिकल सवाल हमारे NEET का 17 में आया था कि भाई which of the following statement is correct. क्या कहानी कही गई है कि किसी भी पिंड का सेंटर ऑफ ग्रेविटी, गुरुत्वीय केंद्र और सेंटर ऑफ मास हमेशा संपाती होता है? नहीं, हमेशा संपाती होगा ये जरूरी, हमेशा कॉन्सेंट्रिक होगा, कोइंसाइड करेगा ऐसा कोई जरूरी। सेंटर ऑफ मास होता है वो पॉइंट जहां पर हमारा मास कंसंट्रेट होता है, और सेंटर ऑफ जो ग्रेविटी होता है वो पॉइंट जहां पर ग्रेविटी कंसंट्रेट करती है। कहने का मतलब हुआ कि जहां पर एमजी लगेगा वो हमारा क्या हुआ बेटा, सेंटर ऑफ ग्रेविटी हुआ यहां पर। तो हमने कहा कि हमेशा सम्मान होगा ये जरूरी नहीं है, इसका मैं पहला स्टेटमेंट तो गलत। दूसरा बोला किसी पिंड का द्रव्यमान केंद्र वह बिंदु है जहां पर पिंड पर लगा कुल गुरुत्वीय बल आघूर्ण शून्य होगा। ये बात सत्य है हमारी कि भाई जिस पॉइंट पर हमारा एमजी लगता है वही हमारा ये पॉइंट होगा। तो हमने कह दिया वो क्या लगेगा बेटा हमारा जीरो हो जाएगा। किसी पिंड पर लगा कुल बल युग्म, ये बल युग्म है, कुल युग्म नहीं है, बल युग्म बल युग्म यानी couple, couple force on produce both translation and rotational. नहीं बेटा, जब भी आपका, अ, बल युग्म या आपका कपल फोर्स लगता है, इसका मतलब देखो समझो कि भाई हमारे पास में अगर ये कोई ऑब्जेक्ट है, इस ऑब्जेक्ट पे मैंने एक फोर्स लगाया एफ इधर से, एक फोर्स लगाया इधर से एफ, ये कोई भी बॉडी है हमारी, ये क्या करेगी? केवल रोटेशन, कभी भी यहां ट्रांसलेशन नहीं होगा। ट्रांसलेशन क्यों नहीं हो रहा? क्योंकि नेट फोर्स कितना है हमारा? जीरो। मतलब ये कंडीशन हमारी समझ में आई कि भाई ये हमारे पास पॉसिबल नहीं है, तो ये हमारे पास गलत बात हुई अगेन। और इसकी बात करेंगे, ये हमारा सही था, ये गलत था। यांत्रिक लाभ का मान, mechanical advantage greater than the one means the small effort can be used to lift a large load. यानी बड़े सामान को सोचो 10 किलो उठाना है, आप उसको 4 किलो लगाकर 6 किलो, 6 किलो न्यूटन फोर्स के बराबर, 6 केजी फोर्स के बराबर फोर्स लगाकर उसको लिफ्ट कर रहे हो, तो एक से ज्यादा हुआ, एक से ज्यादा होता है। इसे हम लोग कहते हैं कि भाई हमारे पास में एक तरह की जो मैकेनिकल एडवांटेज आएगा वो एक से ज्यादा होगा तो ही हमारा काम का हुआ। तो स्टेटमेंट जो सही है वो कौन से हुए? बी और डी, ये करेक्ट आंसर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आता है कि किसी पृष्ठ से acceleration due to gravity at the height 1 kilometer above the earth is same as the depth is below। बेटा देखो, किसी हाइट पर g इफेक्टिव का जो वैल्यू आएगा वो आएगा g one minus two h upon r equal to, same बोल रहा है ये g one minus d by r। ये हमारा कंडीशन हुआ कि भाई डेप्थ पर और किसी हाइट पर जो हमारे पास में एट हाइट 1 किलोमीटर, तो g ने g को मार दिया, यहां से कैलकुलेटिव किया गया तो d is equals to two h, और h का वैल्यू कितना दिया बेटा आपको 1 किलोमीटर, देन d बिकम्स कितना हो गया बेटा 2 किलोमीटर। कितना हुआ हमारा d का वैल्यू 2 किलोमीटर हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल आया हुआ बेटा, देखो क्या है कि फिर थ्योरेटिकल सवाल है कि दो एस्ट्रोनॉट्स है बेटा, वो ऐसी जगह पर है floating in gravitational free space after having lost contact with the spaceship. Gravitational free है, कोई ग्रेविटेशन वहां नहीं है, तो बेटा वो एक दूसरे की तरफ अट्रैक्ट होंगे। क्यों अट्रैक्ट होंगे? क्योंकि खुद का तो म्यूचुअली तो लगेगा ही लगेगा भाई, दोनों का तो लगेगा, चाहे वो धीरे धीरे अट्रैक्ट हो रहे हो, लेकिन एक दूसरे की तरफ आएंगे, जिससे उनके बीच की दूरी हमारी कम होती जाएगी, मूव एक दूसरे के तरफ मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, देखो बेटा अगला सवाल, अगला सवाल हमारा कि यदि सूर्य का द्रव्यमान जो मास ऑफ द सन वो वन बाई टेन टाइम कर दिया जाए एंड कैपिटल जी को हमने क्या कर दिया गया, परिमाण में दस गुना कर दिया, टेन जी बना दिया, जी को क्या बना दिया बेटा, टेन जी, और जो मास है सूर्य का सन का उसको क्या कर दिया, वन बाई टेन टाइम्स। तो किन किन चीजों में हमारा चेंजेज आएगा, हम लोग बात करते हैं कि जी में क्या चेंज आया। जी का वैल्यू होता है हमारा G M E upon R E square. अब बताओ, अब जो नया जी डैश आ जाएगा वो क्या लिखा जाएगा, ten G mass of earth, क्या उसमें कोई चेंज आया? नहीं, मास ऑफ अर्थ में कोई चेंजेज नहीं आया, सन के मास में चेंज आया है, ये आर ई स्क्वायर। तो सोच के देख, जी का वैल्यू कांस्टेंट है कि नहीं है? नहीं है। बता, जी का वैल्यू बढ़ा कि घटा? जी इफेक्टिव बढ़ गया बेटा। जी के बढ़ने से पृथ्वी पर जो पेंडुलम होता है उसका आवर्तकाल कम हो जाएगा। समझते हैं, आवर्तकाल का formula two pi under root of L by G. क्या जी बढ़ गया तो टी कम हो गया, तो हमको क्या बोला गया है, सही स्टेटमेंट हुआ। तो अच्छा गलत पूछा अपन से, कौन सा सही नहीं है, which is the wrong statement, not correct, यानी पहला तो सही है, ये आंसर नहीं है, पहला पहला सही है। पृथ्वी पर जी के मान में परिवर्तन नहीं होता, ये गलत बात है। देखो जी का मान तो चेंज हो रहा है हमारा पृथ्वी पर, क्योंकि वो तो मास उसका बदल रहा है। तो हमने बोला कि भाई साहब दस जो गुना हमारा हुआ है वो जी का मान हुआ है, कैपिटल जी का मान हुआ, तो ये स्मॉल जी चेंज हो गया हमारा। धरती पे चलना अधिक कठिन हो जाएगा। अरे जी बढ़ गया तो क्या ऑब्जेक्ट का, आदमी का भार भी, वेट भी तो बढ़ जाएगा, अब उसको जोर लगा लगा के उठाना पड़ेगा पैर को, है ना, तो खट-, चलना कठिन हो जाएगा। तो ये बात भी सही है। वर्षा की बूंदें धरती पर अधिक तेज गिरेगी, जी बढ़ गया तो वो जल्दी तेज आना शुरू कर देगी बेटा। तो हमारे पास में चार नंबर भी सही, तो करेक्ट इसका आंसर कौन सा बना हमारा, दूसरा जो है जो गलत पूछा उसने वो दूसरा आंसर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन हुआ बेटा हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक बॉडी है जिसका वेट कितना है, दो सौ न्यूटन है, on the surface of the earth how much will it weight half way down to the centre. कहने का मतलब किसी पिंड का पृथ्वी के पृष्ठ पर दो सौ न्यूटन है तो पृथ्वी के केंद्र की ओर आधी दूरी पर बेटा <clears throat> जी इफेक्टिव डेप्थ में, गहराई में जी का मान क्या लिखा जाता है, one upon D by R E लिखा जाता है। ये जी सरफेस होगा। इसने बोला कि वहां वेट की, इसको एम से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो ये डब्ल्यू की फॉर्म में आ जाएगा। ये डब्ल्यू सरफेस पे कितना बेटा जी, दो सौ, वन माइनस डी कितना लिखना आपको, धरती की रेडियस के हाफ वे, आधी दूरी, आर बाई टू, तो आर से आर कट जाएगा, वन बाई टू, कितना आंसर मिला रे भाई, हंड्रेड न्यूटन। यानी धरती के जो सतह थी हमारी, ये सेंटर हुआ, ये डिस्टेंस हमारी क्या है, आर ई के बराबर। ये सतह से हम कहां आ गए बेटा, आर ई बाई टू पे। इस जगह पर वेट कितना हो जाएगा तुम्हारा, 100 न्यूटन बचेगा बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भाई हमको दिया गया अगला सवाल कि एक body, a body weight 72 newton on the surface of the earth, what is the gravitational force on it at a height equal to half the radius of the earth. बेटा उसने क्या बोला, जो पहले वाला सवाल था वही कॉपी सवाल, बस थोड़ा सा बदल दिया गया कि हाइट पे जाना। पहले कहां जा रहे थे, डेप्थ पे, अब हम लोग हाइट पे चलते हैं कि भाई ये हाइट यहां से लेनी है, वो कितनी हाइट है, आर ई बाई टू की हाइट हुई हमारी। यहां पर वेट कितना होगा और यहां पर डब्ल्यू कितना दिया गया आपको, 72 न्यूटन। तो किसी हाइट पर अपन को चलना है तो जो W इफेक्टिव आएगा वो W सरफेस वाला 1 प्लस एच अपॉन एच का वैल्यू कितना हो जाएगा, आर बाई टू, या आर पहले से था। पावर कितनी होती है बेटा, माइनस टू पावर होती है। जब रियलिटी की बात करें तो हमने बोला ये आर से R cancel, 1 plus one by two three by two, power minus two है तो क्या लिखूंगा, 72 इंटू टू बाई थ्री, उल्टा कर दिया पावर को पॉजिटिव करने के बाद, ये 9 हो गया, 9 को काट दिया, 8 आ गया, 8 इंटू फोर कितना आया हमारा, 32 न्यूटन। तो करेक्ट आंसर क्या मिला अपन को, 32 न्यूटन मिला। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं बेटा 9 नंबर पे। 9 नंबर क्वेश्चन दिया अपन को कि a body of mass 60 gram experience gravitational force of 3 newton when placed at a particular point, the magnitude of the gravitational field intensity. Field intensity का मतलब क्या हुआ, G का वैल्यू निकालना है, स्मॉल g का वैल्यू, यानी EG बोल दो चाहे G बोल दो, क्या बोला जाएगा बेटा जी, F by M। F कितना है, 3 न्यूटन, M कितना है, 60 ग्राम, और the answer is in kg, then it becomes ten raised to power minus three. तो बेटा इसको कैंसिल कर देते हैं हम लोग, ये आ जाएगा 20, इसको लिख दिया तो ये पावर ऊपर चला जाएगा, 100 बाई टू कितना आ गया, 50 आंसर। तो करेक्ट आंसर क्या हुआ रे भाई, 50 न्यूटन पर केजी। बहुत आसान पेपर है, कोई सोचने समझने की ज्यादा जरूरत ही नहीं पड़ेगी बेटा। अगला क्वेश्चन हमारा टेंथ नंबर, 10 number, a body of mass small m is taken from the earth surface the equal height to the twice the radius of the earth, the change in potential energy. बेटा सरफेस पे पोटेंशियल एनर्जी हो कहीं पर भी वो लिखी जाती है G M E M naught upon small R.
ये हमारे पास स्मॉल are के Q one Q two by R या G M one M two by small R. तो ये हुआ हमारा you initial. बात करें बेटा you final की, तो वो क्या लिखा जाएगा, G M E M naught upon, कहां लेके गए बेटा हम लोग, दो गुना रेडियस की बराबर ऊंचाई पर। तो डिस्टेंस कहां से लेनी होती है, यहां से डिस्टेंस लेनी होगी। कितनी हो जाएगी रे भाई, थ्री आर ई। ये कितनी है हमारी, टू आर ई के बराबर। समझ में आई बात ये? तो इसमें लिख दिया अपन ने कितना, थ्री आर ई के बराबर। देखो इसमें आगे बढ़े हम लोग सवाल में, तो अपन को जो वर्क डन पूछा या चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी, स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तन क्या हुआ, तो डेल्टा यू अपन को निकालना है। डेल्टा यू में आपको समझ में आता है U final minus U initial, minus का one by three minus of minus this, यानी minus one by three plus one कितना बच जाएगा बेटा, two by three G M E M naught upon R. इसको ऊपर नीचे आर से मल्टीप्लाई कर देंगे, स्मॉल जी बच गया। तो क्या आंसर मिला, two by three M naught G into R. ये करेक्ट आंसर हुआ, थ्री टू बाई थ्री, ये चौथा आंसर इसका करेक्ट आंसर हुआ। दस नंबर क्वेश्चन हुआ। अगला क्वेश्चन देखते हैं बेटा। ये आपको CLC के बारे में कुछ नए बैचेज जो स्टार्ट हो रहे हैं, CLC कौन कौन से बैचेज चलाती है उसके बारे में आपको डिटेल दी जा रही है कि टारगेट कोर्स हमारा चलने वाला है जिसका डेट होगा हमारा सिक्स अप्रैल से, छह अप्रैल से नया बैच स्टार्ट होगा टारगेट के लिए। जो बच्चे ने ट्वेल्थ पास करी है, ट्वेल्थ की एग्जाम दी है, वो बच्चा ये कोर्स में एडमिशन ले सकता है हमारा 6 अप्रैल से। बाकी कॉन्टैक्ट डिटेल आपको मिल जाएगी। फाउंडेशन कोर्स भी चलाता है CLC, जिसके अंदर इलेवेंथ और ट्वेल्थ फाउंडेशन, प्रत्येक का जो बच्चा जैसे टेंथ पास किया वो इलेवेंथ में आएगा, जो बच्चा इलेवेंथ पास किया है वो ट्वेल्थ में आएगा। ये फाउंडेशन का हमारा कोर्स हुआ। हर एक जो क्लास है उसके लिए एक साल का हमारा ड्यूरेशन रहेगा। ये भी 6 अप्रैल से स्टार्ट हो रहा है। अगला हमारा है टू इन वन कोर्स। ये उन बच्चों के लिए है जिसने किसी भी कारणवश स्कूल में एडमिशन ले लिया था, कोचिंग नहीं कर पाया था या कोचिंग में पढ़ाई नहीं कर पाया, या तो ऐसे बच्चों के लिए टू इन वन कोर्स का मतलब ट्वेल्थ के साथ में, ये उन बच्चों के जनरली है जो इलेवेंथ में नहीं पढ़ पाए थे, ट्वेल्थ में वो इलेवेंथ और ट्वेल्थ उनको पढ़ाया जाएगा। ऐसा ही नाइन्थ के बच्चे जो अभी टेंथ में आए हैं उनको नाइन्थ और टेंथ दोनों पढ़ाया जाएगा। ये 6 अप्रैल से चालू हो रहा है बेटा बैच। अगला यही टारगेट बैच हुआ हमारा, फिर से वो 6 अप्रैल से चालू हो रहा है अलग अलग। ये एनडीए कोर्स भी हमारे CLC करवा, CLC परिवार करवाता है। तो एनडीए के अंदर twelfth foundation, eleven twelfth moving duration one year, 6 अप्रैल से नया बैच स्टार्ट हो रहा है। जो बच्चा एनडीए डिफेंस में जाना चाहता है उसके लिए बहुत अच्छा जो ऑप्शन होता है ये वो है। तो बेटा इसके लिए ये हमारे पास में जो कोर्स हुआ इसके डिटेल इलेवेंथ फाउंडेशन के लिए ये ड्यूरेशन वन ईयर का हो गया। इसके लिए बात करें बेटा अगला प्री फाउंडेशन, ये उन बच्चों के लिए है जो छोटी क्लासेस के अंदर पढ़ते हैं, जैसे सिक्स सेवन्थ एट, जो बच्चा olympiad, I, I A P T, S T S C, N S T S C, ये जो सारी एग्जाम्स है, ओलंपियाड हो गया, आर एम ओ, I am O, उन सभी के एग्जाम की डिटेल इसमें दी गई है। उसके लिए बच्चा जो भी तैयारी करना चाहे वो CLC परिवार से जरूर जुड़ेगा। देखो बेटा अगला जो आपको बताया गया है कि हमारे जो क्लासरूम है, क्लासरूम सेंटर कौन-कौन से हैं। जो ऑफलाइन सेंटर चलते हैं बेटा हमारे, वो SIKAR में चलते हैं, पिपराली रोड SIKAR के अंदर है, अलवर में है हमारा, जयपुर में है ऑफलाइन सेंटर। जयपुर में दो ऑफलाइन सेंटर है, उनकी कॉन्टैक्ट डिटेल आप यहां से लेकर जो भी आपको डिटेल लेनी है, जो जानकारी लेनी है आप यहां से ले सकते हैं। ये हमारे ऑफलाइन सेंटर जहां क्लासरूम चलती है। दूसरा बेटा हमारा टेस्ट सीरीज, जो बच्चा हो सकता है क्लासरूम ज्वाइन नहीं कर रहा हो किसी कारणवश, हो सकता है उस बच्चे के इंप्रूवमेंट के लिए कुछ आगे चल रहा हो, तो वो टेस्ट सीरीज भी यहां ज्वाइन कर सकता है। ये जो हमारे पास टेस्ट सीरीज होगी वो कोटा, बीकानेर, जोधपुर, दिल्ली, हिसार, ये हमारे पास क्या है टेस्ट सीरीज सेंटर्स उन बच्चों के लिए जो ज्वाइन कर सकता है। उनकी डिटेल आपको पास यहाँ है। और देखो बेटा अभी जो है बच्चा, बच्चों के लिए NEET जो अभी एग्जाम है हमारा 2023, उसके लिए एक test series, DTS test series, जिसको DIAMOND TEST SERIES के नाम से नाम दिया गया है, उसकी टेस्ट सीरीज स्टार्ट हो रही है 30 मार्च से, यानी आज से स्टार्ट हो रही है, तो कोई भी बच्चा इसको ज्वाइन कर सकता है। उसके लिए आपको सॉल्यूशन भी करवाया जाता है, ऑनलाइन सॉल्यूशन भी आपको मिल जाएगा। तो बड़ा सवाल है हमारे पास eleventh number, at what height from the surface of earth the gravitational potential and the, uh, value of G are this और this। तो बेटा अपन को क्या बोला गया कि भाई हम जानते हैं V का वैल्यू क्या होगा, माइनस G M upon R हुआ करता है, ठीक। और हम ये कहते हैं G, सॉरी अपन को तो हाइट चाहिए, G M upon small r होता है, और E का जो वैल्यू होता है वो minus G M upon small r square. तो बेटा हमने लिखा कि v by E, दोनों को डिवाइड करो, दोनों को डिवाइड करेंगे तो G M by, G M by R से G M by R cancel हो गया, ये R कहां चला गया ऊपर, तो v by E equal to छोटा r, छोटे r को क्या लिखेंगे, r plus h लिखा जाएगा। V का वैल्यू तुझे दिया गया बेटा, V का वैल्यू कितना दिया गया देख, V का वैल्यू अपन को दिया गया है minus five point, minus five point four into ten raise to power seven, ठीक। और अपॉन किसका वैल्यू बेटा हमारे पास में, ई का वैल्यू। ई का वैल्यू कितना दिया गया अपन को, 6 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो ये वैल्यू हो गया हमारे पास में कितना, 6। ये बेटा ये मैग्नीट्यूड लिया गया, तो ये वैल्यू हो गया हमारे पास में 0.9, यानी 9 into ten raise to power six हो गया बेटा। अब आर वो उधर भेज देंगे तो माइनस are हो जाएगा, कितना हो जाएगा 6.4 point four into ten raise to power six metre में लिख दिया। चौसठ सौ किलोमीटर को किसमें लिख दिया बेटा, मीटर में। तो ये जो वैल्यू आएगा वो आएगा नाइन माइनस सिक्स पॉइंट, तो two point six into ten raise to power six metre, तो 2600 किलोमीटर आ गया बेटा। ये कितना आ गया, 2600 किलोमीटर है। हमारा करेक्ट आंसर है फोर्थ आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं बेटा, 12 नंबर सवाल है हमारा। 12 नंबर क्या बोला गया, A satellite of mass m is orbiting the earth of radius capital R at a height small h from the surface. The total energy of the satellite in terms of G naught, the value of the acceleration due to gravity at the earth surface. देखो बेटा क्या कहा गया भाई, ये हमारी अर्थ है, ये कोई सैटेलाइट हुआ बेटा। अब इस सैटेलाइट की जो टोटल एनर्जी होती है वो एनर्जी होती है हमारे पास में total energy minus G M E M naught upon two into R. हमको पूछा क्या गया बेटा, उपग्रह की कुल ऊर्जा क्या होगी, तो आर को लिखा जाएगा small r plus h. Small r लिखते हैं हम लोग तो कैपिटल प्लस, तो डिस्टेंस कहां से ली जाती है बेटा, डिस्टेंस हमारी यहां से ली जाती है, from the centre of the earth. ये है, इसको थोड़ा सा चेंज करना है स्मॉल के रूप में, तो इसको आर स्क्वायर से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया, तो एनर्जी क्या मिली, माइनस का स्मॉल जी बन गया बेटा ये और ये मिलके, तो m into G naught R square upon two into R plus H, यही हमारी टोटल एनर्जी होगी सिस्टम की। तो चेक कर लेते हैं हम लोग बेटा, माइनस का M naught G R square, यही आंसर हो गया बेटा फर्स्ट ही इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा देखो, अगला क्वेश्चन 19 में जो आया हमारा वो सवाल क्या लिखा गया, work done to rise mass m from the surface of earth to the height h which is equal to the radius of the earth, which is equal to the radius of earth हुआ बेटा। तो क्या बोला गया कि भाई आप जो है वो सरफेस पे लेके जा रहे हो, सरफेस से, तो पोटेंशियल एनर्जी कितनी, G M M naught by R. जब उसको एच हाइट पे लेके गए तो पोटेंशियल एनर्जी कितनी, G M M naught by R, और आर कितना हो गया भाई, टू are हो गया। ये हमारी पोटेंशियल एनर्जी। वर्क डन निकालना है तो work is equal to delta U, U final minus U initial, तो minus one by two plus one, बाकी डेटा वही है, तो कितना बचेगा, G M E M naught upon two R.
आर से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर लो रे भाई, तो क्या बच गया, M naught G into R by two. ये लो M G R by two, first answer again. ये हमारा वर्क डन जो होगा बेटा, जैसे आप पोटेंशियल एनर्जी में जो चेंज होता है उसके बराबर हमारा कार्य होगा, वर्क डन होगा उसके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। देखो ये सवाल क्या दिया बेटा, फिर से यूनिट का सवाल हुआ। आपको मैं ये यूनिट बता चुका हूं कि ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की यूनिट होगी हमारी ये तीन दो नंबर ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की। फिर आया ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है, जूल। अरे एनर्जी तो है, ये कौन हो गया हमारा चार नंबर। फिर आया ग्रेविटेशनल इंटेंसिटी, देखना बेटा ग्रेविटेशनल इंटेंसिटी का मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड, जस्ट पहले आया था सवाल में एक में, तो ग्रेविटेशनल इंटेंसिटी का मतलब metre per second square acceleration, ये थर्ड। तो बचा कौन सा बेटा हमारा, इसका भी अगर आप पोटेंशियल का सोल्व करो तो आपके पास में फर्स्ट आ जाएगा। कहने का मतलब ए का जो आंसर आया है हमारा, ए के लिए आएगा वो सेकंड है, बी के लिए जो आएगा कौन सा हुआ बेटा, बी के लिए हमारा फोर्थ हुआ, सी के लिए कौन सा हुआ बेटा जी हमारा ग्रेविटेशनल पोटेंशियल के लिए फर्स्ट हुआ, एंड जो डी हुआ उसके लिए कौन सा हुआ, डी के लिए थर्ड होगा। ये चेक कर लेते हैं आंसर कौन सा हुआ, ए के लिए सेकंड, बी के लिए फोर्थ, सी के लिए वन और डी के फर्स्ट आंसर ये अगेन हो गया बेटा हमारा। ये यूनिट है, ये आपको डेफिनेशन से आएगी सारी बातें बेटा, है ना। अगला बाईस नंबर सवाल देखेंगे बेटा, पंद्रह नंबर, सॉरी पंद्रह नंबर बेटा, ग्रेविटेशनल फील्ड जो दिया गया है, पोटेंशियल जो दिया गया है वो ये दिया गया है। आप अगर सभी जानते हैं तो V, या ऐसा लिख देता हूं मैं इसको बेटा, E जो लिखा जाएगा वो लिखा जाएगा माइनस का dV by D R. केवल x का टर्म है तो आपको पार्शियल डिफरेंशिएशन की तो सोचनी ही नहीं है बेटा जी, है ना, सीधा ही बात कर लेना है। माइनस का मैं लिखूंगा k तो कांस्टेंट हुआ, d upon d x one upon x, बेटा वन अपॉन एक्स का आपको इंटीग्रेशन करना है, यहां माइनस और है तो वो माइनस और ये माइनस क्या हो गया हमारा, प्लस हो गया। चलो साहब अब हम लोग डिफरेंशिएशन करते हैं। पावर माइनस वन है इसकी, तो माइनस वन को पहले लिख दिया, पावर में से एक कम कर दिया बेटा, तो माइनस का k by x square. X की जगह कितना वैल्यू रखा गया है, दो। अगर y आता तो उसकी जगह जीरो, अगर z आता तो उसकी जगह तीन लिखते, तो वैल्यू आ जाएगा माइनस का k बाई फोर। तो बेटा हमारा फर्स्ट आंसर इसका फिफ्टीन का हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है नेक्स्ट क्वेश्चन अपन को दिया गया है कि भाई एक ब्लैक होल है। ब्लैक होल का मतलब समझते हैं कि जिसमें लाइट की वेलोसिटी भी पार नहीं कर पाती है, वो लाइट की वेलोसिटी को भी अब्जॉर्ब कर लेता है। इसका मतलब बेटा black hole is an object whose gravitational field is so strong that even light cannot escape from it. To what approximate radius would earth, बड़ी अर्थ का रेडियस क्या होना चाहिए लगभग हमारा। तो बेटा हमने कहा कि भाई जो c होगा उसका value less than equal to होना चाहिए एस्केप से। तो ये हो गया G M E by two G M E by R E. Escape velocity ये होती है बेटा हमारी। अब डेटा रखते हैं three into ten raise to power eight का स्क्वायर। मैं एक काम करता हूं स्क्वायर कर देता हूं बेटा इसका, ताकि उधर अंडर रूट ना लगना पड़े अपन को। Equal to greater than equal to में आ गया टू इंटू जी, जी का value six point six seven into ten raise to power minus eleven into M E. देखो एम ई 5.98 दिया है, मैं लगभग निकाल लूंगा तो इसको 6 ले लेता हूं बेटा मैं। 6 into ten raise to power twenty four ये मास हो गया अपॉन रेडियस। रेडियस अपन को निकालनी है नहीं रेडियस, ये आर अपन को नया निकालना है। तो बेटा इसको सॉल्यूशन करते हैं, आर ई का वैल्यू निकालते हैं। आर ई का वैल्यू 2, देखो एक काम कर लेते हैं, 3 से 3 को काट दिया बेटा 2 आ गया, इस 3 को इससे काट दिया 6.67 से तो 2.2 आ गया बेटा, लगभग 2.2 आ गया। ये आएगा हमारे पास 2 2 4 4, तो ये 8.8 इंटू 10 की पावर देखो माइनस ग्यारह और 24, क्या प्लस का 13 बच गया बेटा। 13 में से ये 16 गएंगे, 16 हुए तो 10 की पावर माइनस का 3 बचा बेटा। कितना बचा ये? माइनस का 3 बचा। अपॉन डिवाइड में क्या बचा? बस यही बचा। तो इसको हम लोग लगभग लिख सकते हैं, इसको 10 के बराबर लिख दिया तो 10 की पावर माइनस का 2 मीटर। तो आंसर क्या मिला अपन को? थर्ड आंसर, करेक्ट आंसर। ठीक है, नया क्वेश्चन बेटा 17 नंबर जो सवाल है हमारा उस पर चले हम लोग। तो क्या है देखो 17 नंबर बोला कि केपलर का नियम है हमारा, Kepler law states that square period of revolution. उसने सीधी बात कही है कि जी और के का रेशियो हमारा क्या होगा, इसको तो उसने के बोला है। तो बताते हैं बेटा, देखो बेटा T square equal to K into R की पावर 3। मैं ये कहता हूं केपलर का जो नियम कहता है, समय के लिए बात करूं तो समय बराबर होगा 2 pi into radius upon V. बेटा v कहां से निकालते हैं? V का वैल्यू जब आप सोल्व करते हो तो फोर्स और m v square by R को बराबर करने के बाद v का वैल्यू आता है under root of G M E upon small R, ये हमारा वी का वैल्यू आता है। जब ये वैल्यू यहां पुट किया जाए टी की जगह तो लिखा जाएगा two pi R upon V root of G M, R की पावर बेटा वन बाई टू ऊपर आ जाएगा हमारा, तो इसे लिख दूंगा टू पाई आर की power three by two upon under root of G M. हमको तुलना इससे करनी है बेटा, तो इसका स्क्वायर करो पहले। देखो स्क्वायर किया, यहां आएगा four pi square upon G M into R की पावर तीन आ गया। अब तुलना करो, के का वैल्यू मिल गया तुझे, तो बेटा ये के का जो वैल्यू आया है k is equal to four pi square upon G into M. अब सवाल में आंसर देख लेते हैं हम लोग। फोर पाई स्क्वायर, तो इसको थोड़ा सा ऐसा लिख दिया G K M equal to four pi square. देखो मेरे हिसाब से सबको आया होगा ये। तो बेटा यहां से हमने वैल्यू रखा तो हमारे पास कौन सा आंसर आ गया है, थर्ड आंसर, इसका करेक्ट आंसर। ये केपलर का जो नियम है उसमें जो आवर्तकाल का टाइम पीरियड का नियम होता है, तीसरा नियम, ये उससे लिया गया है बेटा। केपलर के जो तीन नियम है उसमें से तीसरा नियम हुआ ये। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा अठारह नंबर। देखो अठारह नंबर में क्या है कहानी। बोला गया कि दो स्फेरिकल बॉडी है, मास m है और पांच m है और रेडियस r और दो आर है। देखते हैं बेटा क्या दिया गया। एक बॉडी है हमारी ये और एक बॉडी है ये, इसका मास पांच एम है और पांच एम, एक मिनट, ये m पांच एम, इसकी रेडियस जो है बेटा वो दो आर है, इसकी रेडियस r है, ये मास m है। इसका जो सेंटर है उसके सेंटर और इसके सेंटर के बीच की जो डिस्टेंस है, सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस जो है हमारी कितनी है बेटा अपन को, सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस जो है हमारी वो टू are है। ठीक, चले साहब, अब हमने कहा कि भाई टू आर डिस्टेंस है तो हम लोग चलते हैं बेटा आगे। उसने बोला कि भाई ये भाग रहा है इधर की तरफ म्यूचुअल अट्रैक्शन के कारण से। तो एक बात बताओ प्रॉपर, देखो बताऊं आपको मैं, ये ग्रेविटेशन के सवाल में ही नहीं है समझो आप, तो ये तो सेंट्रोमास का सवाल हो गया। क्या जो फोर्स लगेगा म्यूचुअल अट्रैक्शन, आपस का अट्रैक्शन बल, क्या वो बाह्य बल होगा? केवल वो कौन सा बल होता है बेटा, इंटरनल फोर्स होता है। इंटरनल फोर्स से कभी भी सेंटर ऑफ मास में डिस्प्लेसमेंट नहीं होता है। ये दौड़ना शुरू किया, ये दौड़ना शुरू किया, एक समय बाद दोनों की टक्कर हुई। अब एक बात बताओ, दोनों की टक्कर हुई तो दोनों के सेंटर के बीच में डिस्टेंस कितनी है बेटा अभी भी, क्या तीन आर है क्या?
इसका मतलब दोनों के सेंटर ने मिलकर कितनी डिस्टेंस ट्रेवल करी है, 12 तो दोनों के बीच में थी, 3 जो हुई हमारी वो बाद में बच गई है। क्या डिस्टेंस जो चली होगी एल दोनों के मध्य वो नौ आर ई चली होगी बेटा, बारह आर माइनस तीन आर. अब कह देता हूं कि भाई ये तो एक्स चला होगा, तो ये कितना चला होगा भाई, नौ आर माइनस का एक्स चला होगा। तो लिख देता हूं M one X one equal to M two X two, X two का वैल्यू कितना बेटा, नाइन आर माइनस का एक्स हो गया। एम ने एम को मार दिया, 5 इधर आया ये 6 हो गया, तो छह एक्स बराबर पैंतालीस आर हुआ बेटा। तो ये एक्स का वैल्यू आ गया हमारे पास 45, तो 15 तो 7.5 आर. चेक करेंगे आंसर को कि एक्स का वैल्यू कितना है। तो सवाल देखते हैं हम लोग क्या बोला गया, then the distance covered by smaller body. बेटा ये छोटा वाला बॉडी था, ये एम मास वाले ने कितना ट्रेवल किया, 7.5। बड़े वाले का सवाल होता तो कितना, 9 में से माइनस करते बेटा, तो 1.5 आर हमारा ट्रेवल होता भारी मास के द्वारा। तो अगला सवाल देखते हैं। देखो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the ratio of escape velocity at the earth VE to the escape velocity the planet. बेटा एक धरती का एस्केप वेलोसिटी जो हुआ वो होता है हमारा 2 of G M E upon R E, यही होता है। अब बोला गया कि जिसकी त्रिज्या और औसत घनत्व है, जो घनत्व है प्लेनेट का वो जो है बेटा वो कितना गुना है, 2 गुना है रो ऑफ अर्थ के। त्रिज्या भी कितनी है बेटा, आर जो प्लेनेट की है वो 2 गुना है आर अर्थ की बेटा। तो मैं कह देता हूं भाई ये हमारे पास आया तो मास को लिखूंगा प्लेनेट का, रो जो मास लिखूंगा इसकी टर्म में धरती के टर्म के रूप में वो लिखा जाएगा रो, रो को लिख दिया 2 rho earth into R cube यानी टू आर ई की पावर 3, अरे फोर अपॉन थ्री पाई तो आएगा ही आएगा इसके नए वाले प्लेनेट की। तो कितना गुना हो गया बेटा, ये दो आर की पावर 3, देखो कितना गुना हो गया है, 16 गुना मास हो गया। ये कितना हो गया मास हमारा, 16 गुना। तो मैं प्लेनेट के लिए एस्केप लिखता हूं under root of 2 into G into सोलह M of earth upon 2 of earth. ये सब कैंसिल कर दो, डिवाइड कर दो, तो VE अपॉन वीपी का वैल्यू आएगा एक बट्टा अंडर रूट ऑफ 8।
देखो ये दो कट जाएगा, अंदर रूट आठ बचेगा, यानी एक अपॉन दो रूट दो, ये करेक्ट आंसर। तो ये पहला ही आंसर इसका सही आंसर हुआ 19 का। इसमें बेटा कई बार अलग अलग तरीके के सवाल होता है, अर्थ के लिए भी पूछ सकता था कि भाई पहले हमारा ये एस के वेलोसिटी था, अगर उसका एवरेज डेंसिटी हमने ये कर दिया, रेडियस को ये गुना कर दिया, तो बताइए अपन को कितना अब नया वाला जो होगा वो कितना हमारा एस के वेलोसिटी नया हो जाएगा। तो ये दो अलग के लिए ले लिया। नया क्वेश्चन हमारा 20 नंबर, <coughs> सॉरी, देखो बेटा 20 नंबर सवाल क्या दिया, काइनेटिक एनर्जी ऑफ प्लेनेट। अब बेटा ये बात समझो कि जो वेलोसिटी होती है जब पास में आता है प्लेनेट उसकी वेलोसिटी क्या होती है, तेज। जो दूर चला जाएगा उसकी वेलोसिटी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो ये हमारे पास में वेलोसिटी किसकी ज्यादा होगी, वीए की, उसके बाद में किसकी होगी, वीबी की, और सबसे ज्यादा दूर कौन है हमारा, सी, तो उसकी वेलोसिटी और भी कम होती है बेटा। तो देखो तो काइनेटिक एनर्जी भी किसकी ज्यादा होगी, ए की होगी, उसके बाद बी की होगी, उसके बाद जिसकी रफ्तार ज्यादा उसकी काइनेटिक एनर्जी भी ज्यादा होगी। तो आंसर नंबर कौन सा सही हुआ बेटा, 3 नंबर सवाल आंसर सही है 3 नंबर का। नेक्स्ट क्वेश्चन, छोटा सवाल था ये। अगला सवाल हमारे पास देखो, the escape velocity from the earth surface is v। भाई एस्केप वेलोसिटी दिमाग में आया तो सीधा का सीधा लिख दो कि भाई v दिया गया है, जिसका वैल्यू जनरली होता है two G M E by R E होता है। चलो साहब, उसने बोला कि घनत्व है, समान द्रव्यमान घनत्व है, यानी रो तो समान हुआ, पृथ्वी के त्रिज्या के 4 गुना त्रिज्या कर दी गई बेटा। तो जो सतह पर एक प्लेनेट है जिस पर त्रिज्या कितनी है, ये हो गई बेटा, तो मास कितना गुना हो जाएगा, m समानुपाती हो गया r की घात 3, क्योंकि घनत्व m बराबर रो गुणा आयतन होता है। क्या रो तो समान है, क्या अलग हुआ बेटा हमारा, रेडियस अलग हुआ। तो हम लिख देंगे भाई ये r की 4 हो गया, तो हम लिख देंगे m बराबर m जो प्लेनेट का होगा वो होगा 4 की पावर 3 मास ऑफ अर्थ के बराबर। तो नया हम लोग एस्केप लिखेंगे प्लेनेट पर, वो लिखा जाएगा under root of two G चार की पावर तीन मास ऑफ अर्थ अपॉन चार आर ई। देखो ये आ गया हमारे पास में, 4 से एक 4 कट गया बेटा, ये हमारे पास क्या बन जाएगा, मैं डिवाइड कर दूं दोनों को, तो डिवाइड क्या करूं, सीधा लिख दूं वी प्लेनेट जो होगा अंडर रूट ऑफ 4, बाकी तो एस के वी बन जाएगा, तो किसके बराबर 16 हुआ, सॉरी 16, ये 16 हो गया, 4 की पावर 2 बचा है बेटा यहां पर, तो कितना आंसर आएगा 4। तीसरा आंसर करेक्ट आंसर हुआ। फिर से वही प्लान पलायन वेग का एक प्लेनेट से दूसरे प्लेनेट के लिए। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, बेटा अगला सवाल क्या दिया आपको? अगला बोला a particle is released from height S from the surface of earth at, at a certain height its kinetic energy is 3 times its potential energy. जो गतिज ऊर्जा है बेटा, देखो क्या बोला उसने कि इसकी गतिज ऊर्जा है स्थितिज ऊर्जा की 3 गुना है। जो गतिज ऊर्जा हुई बेटा वो 3 गुना है। किसकी 3 गुना है? पोटेंशियल एनर्जी की, किसी समय पर। ठीक, चलते हैं भाई। तो बोला क्या गया कि इस ऊंचाई पर हमारा वेग कितना होगा। देखो सवाल को हम लोग सही तरीके से देखते हैं बेटा। हमने कहा काइनेट, एक ऑब्जेक्ट को हमने छोड़ा, ये वैसे तो ग्रेविटेशन का नहीं है, काइनेमेटिक्स का सवाल हुआ। ये हाइट एस हुई हमारी, यहां पर एक ऑब्जेक्ट को रिलीज किया था बेटा आपने किसी डिस्टेंस पर, मान लेते हैं कि ये वाई चल गया है, वाई चलेगा तो रफ्तार कितनी हो जाएगी बेटा? Under root of two G into Y. अब बताओ यहां पर जो काइनेटिक एनर्जी है वो क्या लिखूंगा, one by two M into two G into Y. वो किसके बराबर हो जाएगी? 3 गुना हो जाएगी एम जी इंटू एच की। और अब ये, ये एच कितना है बेटा हमारा, वो एच है हमारे पास एस माइनस वाई। यही तो हुआ, क्लियर हो गई बात ये। ये हमारे पास एच हुआ। अब यहां से थोड़ा सा सॉल्यूशन करते हैं। एम जी से एम जी कैंसिल हो गया बेटा, 2 से 2 कैंसिल हो गया, y बराबर तीन एस माइनस का तीन वाई, तो y का वैल्यू आएगा तीन बट्टे चार एस हो गया। ये तो y का वैल्यू आया कि भाई y ये है। सवाल क्या पूछा आपसे, पार्टिकल, तो बोला क्या गया है कि हाइट कहां से, अर्थ की सरफेस से कहां पर होगी बेटा। ये कहां से हाइट थी हमारी, टॉप से, तो अर्थ की सतह से हाइट कहां कितनी हो जाएगी, एस बट्टे चार। टोटल एस था, ये तीन बट्टा चार एस हो गया, तो बचा कितना हमारा, वन बाई फोर हो गया। बोला गया कि क्या पूछा और अपन से कि स्पीड क्या होगी पार्टिकल की, तो बेटा इस स्पीड में y का वैल्यू लिख देंगे हम लोग, v बराबर under root of two G into Y. Y का वैल्यू कितना है रे भाई, तीन बट्टे चार एस, तो ये दो से दो कैंसिल, तो आंसर आएगा under root of three by two G into S. ये लो करेक्ट आंसर बेटा। तो हमारे पास में देख लो S by four three by two, S by four three by two S, ये करेक्ट आंसर हुआ। तो ये सवाल किसका था बेटा, काइनेमेटिक्स का सवाल था, ना कि ग्रेविटेशन का। हाँ, मोशन अंडर द ग्रेविटी हम लोग इसको कह सकते हैं बेटा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, देखो भाई अगला सवाल है हमारा, एक पार्टिकल है जिसका मास m है और बोला गया है प्रोजेक्ट कर रहे हैं विथ वेलोसिटी v, v का वैल्यू जो k v square from the earth surface of the earth, the maximum height above the surface reached by the particle. देखो भाई, धरती की सतह से हमने पार्टिकल को फेंका है, किसी रफ्तार से फेंका बेटा, कितने से फेंका, v से, जिसको हम कहेंगे k इंटू वी ई से, ये कहेंगे। पलायन वेग से फेंका बेटा, पलायन वेग का k गुना फेंका अपन ने, और बोला गया कि मैक्सिमम ऊंचाई कितनी होगी फ्रॉम द सरफेस। तो बेटा ऊर्जा लगाएंगे, ऊर्जा संरक्षण, क्या लगाएं ऊर्जा संरक्षण, पहले गतिज ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा minus G M M naught upon capital R. गतिज ऊर्जा कितनी बेटा टोटल एनर्जी में, half of M naught V square, और वी की जगह लिखूंगा ये बराबर, जब ये अधिकतम ऊंचाई पे चला जाएगा तो गतिज ऊर्जा जीरो, केवल क्या बचेगी बेटा, स्थितिज ऊर्जा जी एम एम नोड बट्टे किसका वैल्यू आ गया बेटा हमारे पास, आर प्लस एच हो गया। क्लियर हुई बात ये। अब अगली बात बेटा, आपको इतना जरूर पता हुआ होगा कि वीई का वैल्यू जो होता है वो two root two G M E by R E हुआ करता है। तो बेटा इस वीई स्क्वायर की जगह हम लोग ये लिख देंगे, तो बेटा ये लिख देंगे, मैं तो कह रहा हूं इस दो को भी यहां से क्या लेंगे बेटा, नीचे ले लेंगे, इस दो को यहां भेज देंगे। तो वीई स्क्वायर बट्टा दो minus G capital M M naught by two, देखो बेटा क्या लिखूंगा, प्लस लिखा जाएगा G M E M naught upon R E into K square equal to minus G M M naught by R plus H हुआ। देखो ये पूरा टर्म हमारा कैंसिल हो गया। हमको थोड़ा सा गणित लगाना है बेटा जी, यहां पर ये टू नहीं है, ये आर है हमारा यहां पर। तो बेटा माइनस का ये आर ई जो भी है, आर ई या आर बोल दो, माइनस का one by R plus K square by R equal to minus one upon R plus H. इसका एलसीएम ले लेंगे तो बेटा देख क्या मिलेगा, एलसीएम लेने में मिलेगा K square minus one upon R, ये इसके बराबर आ गया। माइनस इसको पहले लिख दिया, इसको बाद में लिख दिया। अब मैं लिखता हूं थोड़ा सा और बेटा, देखना इस माइनस को बाद में मल्टी, इसको इससे मल्टीप्लाई कर लेता हूं, R plus H into K square minus one equal to minus का आर. इसको इससे मल्टीप्लाई कर दिया, इसको इससे क्रॉस मल्टीप्लाई, थोड़ा सा गुणा कर लेता हूं बेटा, इसको नीचे भेज देता हूं पहले तो। एक काम करो, इसको लिख दो वन माइनस के स्क्वायर, एच को इधर रख दिया और आर को उधर भेज दिया बेटा। देख लो एच बराबर क्या, एलसीएम ले लो, r minus r plus r into k square बट्टे वन माइनस के स्क्वायर। तो h का वैल्यू आएगा r into k square one minus, ये हमारा थोड़ी सी कैलकुलेशन है बेटा, बस सवाल में आपने ये कंसेप्ट लगा दिया यहां का, उसके बाद में कहीं पर कोई दिक्कत नहीं है, बस आपको गणित थोड़ी सी आनी चाहिए बेटा, कैलकुलेशन थोड़ी सी आनी चाहिए। तो आंसर चेक कर लेते हैं हम लोग, के आर इंटू के स्क्वायर, देखो बेटा r into k square, answer check करते हैं, r into k square one minus k square. तो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 24 नंबर, उसमें पूछा क्या गया है, इलेक्ट्रिक फील्ड जो है हमारा उसका डिस्टेंस r के साथ में क्या रिलेशन होगा। क्वेश्चन नंबर 24 और 25 सेम क्वेश्चन है बेटा, देखो 24 और 25 में जो सेम क्वेश्चन है उसके आंसर देखते हैं हम लोग। बेटा देखो आपने जो ई का वैल्यू देखते हैं हम लोग, फील्ड का वैल्यू वो होगा माइनस का G M E upon capital R cube into small r. कब होगा बेटा ये, जब स्मॉल are का value greater than sorry less than हो हमारा, स्मॉल are का वैल्यू लेस देन हो कैपिटल आर से, मतलब धरती पर सतह के अंदर की तरफ बात करें, धरती के अंदर की बात कर रहे हैं, यानी ई प्रोपोर्शनल होगा आर के। दूसरा कंडीशन देखें बेटा हम लोग, जब हमने कहा ई बराबर ई का वैल्यू ग्रेटर देन आर है तो क्या लिखा जाएगा, ई का जो वैल्यू आएगा माइनस का G M upon R square, ये लिखा जाएगा। यानी इस कंडीशन में E proportional to one upon R square. अब देखो बेटा नेगेटिव वैल्यू है ई की, तो हम लोग कुछ इस तरीके से दिखाएंगे इसको, ई ये आर का ग्राफ, ठीक। तो हमारे पास में क्वेश्चन नंबर जो था 24 नंबर, उसकी बात करें हम लोग, तो हमारे पास जो वैल्यू आएगी, देखो बेटा ये नेगेटिव वैल्यू है पहले तो प्रोपोर्शनल हुआ, कब तक होगा प्रोपोर्शनल बेटा, जब आर बराबर नहीं होगा आर की, ये तो इनसाइड की बात हुई। उसके बाद में कैसा ग्राफ बनेगा, जो हाई पैराबोला है ये graph, E proportional to one upon R square, ये। अब इससे अगले वाला है उसमें ई की बजाय क्या बोल दिया गया अपन को, ई की जगह अपन को बोल दिया गया ई की जगह यहां बोला गया बेटा अपन को कि भाई हमारे पास में जो वैल्यू है ई की जगह वो क्या दी गई है अपन को, जी दे दिया गया, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन बोला गया है। जब ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन बोला गया है तब हम बात करें इसके बारे में तो हमारे पास में क्या हो जाएगा, बात तो वही है। इस ग्राफ को हम लोग अगर मान लो ऐसा दिया हुआ नहीं होता नेगेटिव में तो हम लोग कैसा बनाते बेटा ग्राफ को, ऊपर भी तो बना सकते थे यार, अगर नहीं देता नेगेटिव का कंसेप्ट तो हम लोग कोई भी ऑप्शन नेगेटिव नहीं होता तो ऊपर। तो बेटा 24 और 25 जो क्वेश्चन हमारे वो सेम ही क्वेश्चन हुए, दोनों में कोई ज्यादा फर्क नहीं है, दोनों एक ही ग्राफ के बारे में पूछे गए हैं। ये क्वेश्चन हमारा 24 था और ये क्वेश्चन हमारा 25 है। तो बेटा ये GURUNEETi का जो हमारा नेक्स्ट फिफ्थ नंबर जो लेक्चर था वो हमारा खत्म हुआ। Thank you.